नमस्कार, मैं अंकित स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube चैनल Online Prep में। तो आप सभी प्रिय छात्र स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आज के इस वीडियो में हम लोग हल करने वाले हैं हिंदी भाषा के 101 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो आप सभी के परीक्षा के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। चाहे जो भी परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हों, सभी प्रकार के परीक्षाओं के लिए हिंदी भाषा के महत्वपूर्ण प्रश्नों को आज के इस वीडियो में हम लेकर आए हैं। तो आप सभी प्रिय छात्र इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। यह वीडियो आप सभी के परीक्षा के एक दिन पहले तक के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग हिंदी भाषा के 101 अति महत्वपूर्ण प्रश्न को लाए हैं, जो आप सभी के एग्जाम में पूछे गए हैं और पूछे जाते हैं, वही प्रश्नों को आज के इस वीडियो में लाए हैं। तो जो भी प्रिय छात्र, जो भी बच्चे इस चैनल पे नए हों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, ताकि आप सभी को ऐसे ही लगातार हमारे इसी चैनल पर 101 महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला आप सभी को मिलता रहे। आप सभी प्रिय छात्रों को बता दें कि हमारे इसी चैनल पर 101 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के अन्य विषयों की श्रृंखला जो है हल कराई गई है। तो जो भी लोग, जो भी बच्चे, जो भी प्रिय छात्र उस विषय को, उस श्रृंखला को नहीं देखे हो, तो आप सभी लोग हमारे चैनल पर जाकर जरूर देख लीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज के इस वीडियो में 101 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, किस टाइप के प्रश्न हैं। तो चलिए देर न करके हम लोग प्रश्न नंबर वन से शुरुआत करते हैं। तो आप सभी लोग स्क्रीन पर प्रश्न नंबर वन को देख सकते हैं। प्रश्न नंबर वन में पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा मूल दीर्घ स्वर नहीं है। प्रश्नों को ध्यान से पढ़िए, फिर विकल्प को पढ़िए, फिर आंसर करिए। आप सभी प्रिय छात्र को बता दें कमेंट बॉक्स में आप सभी लोग आंसर भी करते चलेंगे। तो प्रश्न नंबर वन का सही आंसर है ओ, यानी ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, हिंदी में ध्वनियां कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका सही आंसर है दो प्रकार के, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। पहला जो ध्वनि है वह स्वर ध्वनि और दूसरा जो ध्वनि है वह व्यंजन ध्वनि, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने स्क्रीन पे है, आप लोग देख सकते हैं। मात्रा के आधार स्वर कितने प्रकार के होते हैं? आप सभी लोग प्रश्न नंबर तीन का आंसर करिएगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यानी थ्री बिल्कुल सही आंसर है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया हुआ है कि एक से अधिक वर्णों के मेल को क्या कहते हैं? तो प्रश्न नंबर चार यानी क्वेश्चन नंबर चार का आंसर आप सभी लोग करेंगे। एक से अधिक वर्णों के मेल को व्यंजन कहते हैं, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, काफी महत्वपूर्ण है। ई ई च छ ज झ आदि का उच्चारण कि, किससे होता है? सभी लोग आंसर करिएगा, यानी उच्चारण स्थान क्या है। तो प्रश्न नंबर क्वेश्चन नंबर फाइव का आप सभी लोग आंसर करिएगा। इसका सही आंसर है तालव्य से, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। इस प्रश्न की श्रृंखला में आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिनका उच्चारण स्वतंत्रता से होता है और जो व्यंजन के उच्चारण में सहायक होते हैं उसे क्या कहते हैं? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है आज के इस वीडियो में, आप सभी लोग आंसर करिएगा, उसे स्वर कहते हैं, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने स्क्रीन पे है, आप लोग देख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक दीर्घ स्वर नहीं है? ध्यान से प्रश्नों को आप लोग पढ़िए फिर आंसर करिए, ठीक है। तो प्रश्न नंबर सेवन का सही आंसर है ई, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप सभी प्रिय छात्रों को बता दें, सबसे पहले आप सभी लोग प्रश्नों को ध्यान से पढ़िए, उसके विकल्प को पढ़िए, फिर आंसर करिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग 101 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं, जो कि हिंदी भाषा के महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, जो एग्जाम में पूछे गए हैं और पूछे जाते हैं, वही प्रश्नों को लाए हैं। तो आप सभी लोग आंसर करिएगा। प्रश्न नंबर आठ का यानी वह होगा ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर आप सभी लोग करेंगे श, स, स और ह। आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, तालव्य श, मूर्धन्य श, दंत स और ह। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है, ध्यान रखिएगा। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न हम लोग पढ़ते हैं कि क्या है, य, र, ल, व को कौन सा व्यंजन कहते हैं? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप सभी लोग देख सकते हैं। प्रश्न नंबर यानी क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर है अंतस्थ व्यंजन, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। आप सभी प्रिय छात्र देख सकते हैं, आप सभी लोग एग्जाम भी दिए होंगे जिसमें हिंदी भाषा से प्रश्न पूछे गए होंगे, बिल्कुल उसी प्रश्नों को लेकर आए हैं। इसीलिए मैं आप सभी को बार-बार बता दे रहा हूं कि यह प्रश्न आप स-, यह वीडियो या श्रृंखला आप सभी के एग्जाम से एक दिन पहले तक के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। यदि आप अपने एग्जाम में इस वीडियो को अच्छे से अंत तक धैर्यपूर्वक ध्यान से पढ़कर जाते हैं तो निश्चित तौर पे बता दें आप अपने एग्जाम में बहुत ही अच्छा, बहुत ही बेस्ट करके आएंगे। इसी से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन नंबर बारह आप सभी के सामने है, निम्नलिखित में से कौन ऊष्म व्यंजन है? क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर आप लोग करिएगा, ह जो है ऊष्म व्यंजन है, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। इस प्रश्न की श्रृंखला में जब एक ही ध्वनि का द्वित्व हो जो जाए वह क्या कहलाता है? सभी लोग आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह आप सभी के सामने है। क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर है युग्मक ध्वनियां, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने है। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि अनुस्वार किसका कार्य करता है? तो क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर आप सभी लोग फटाफट से करिएगा। इसका सही आंसर है पंचम वर्ण का, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आप सभी प्रिय छात्र स्क्रीन पर देख सकते हैं, ए ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं? तो प्रश्न नंबर क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर आप सभी लोग फटाफट से दीजिएगा, कंठ्य तालव्य, यानी ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है, बहुत ही शानदार। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने है, वह छोटी सी छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं हो सकते उसे क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर 16 यानी 16 का आंसर आप फटाफट से करिएगा। इसका सही आंसर है वर्ण, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है, बहुत ही शानदार। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिनका उच्चारण ऊपर से दांतों पर जीभ लगाने से होता है उसे क्या कहते हैं? आप सभी लोग उच्चारण करके देख सकते हैं, उसे जो है दंत कहते हैं। क्या कहते हैं? दंत कहते हैं। आप सभी लोग ध्यान रख सकते हैं। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। दंत में आपका आएगा त से त, थ, द, ध और न, इसे ध्यान रखिएगा जो दंत से उच्चारण होता है। बहुत ही शानदार। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 18 है कि किसी वस्तु को व्यवहार में लाना, इसका आशय किस शब्द से है? तो प्रश्न नंबर 18 का आंसर आप सभी लोग फटाफट से करिएगा। इसका सही आंसर क्या है? तो प्रश्न नंबर 18 का सही आंसर है प्रयोग, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। बहुत ही शानदार। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न की श्रृंखला में आप लोग देख सकते हैं प्रश्न नंबर 19 आप सभी के सामने है। निम्नलिखित में से किस शब्द में स्वर व्यंजन संबंधी अशुद्धि नहीं है? 19 का जवाब दीजिएगा ऊर्जस्वी, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। इसमें जो है स्वर व्यंजन संबंधी अशुद्धि नहीं है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, जो संज्ञा, सर्वनाम आदि शब्दों से जुड़कर नए शब्दों की रचना करते हैं उन प्रत्यय को क्या कहते हैं? तो प्रश्न नंबर 20 का जवाब दीजिएगा, उसे तद्वित प्रत्यय कहते हैं। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है, बहुत ही शानदार। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है उसे हम लोग देखते हैं। जिस समास में पूर्व पद गौण तथा उत्तर पद प्रधान हो उसे कौन सा समास कहते हैं? बच्चों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप सभी लोग देख सकते हैं। तो प्रश्न नंबर 21 का सही आंसर है उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने है, जो सर्वनाम संज्ञा शब्दों के मेल से बनते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो सभी लोग प्रश्न नंबर 22 का आंसर करिएगा। 22 आप सभी के सामने है, इसका सही आंसर है संयुक्त सर्वनाम, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है प्रश्न नंबर 22 का। प्रश्न नंबर 23 आप सभी के सामने स्क्रीन पे होगा, जिस क्रिया से संचालित व्यापार का फल कर्ता को छोड़कर कर्म पर पड़ता है उसे कौन सी क्रिया कहते हैं? प्रश्न नंबर 23 का आंसर करिएगा, उसे जो है सकर्मक क्रिया कहते हैं। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है, बहुत ही शानदार। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द संबंधवाची है? तो क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर आप लोग करिएगा फटाफट से, उसे दैवी कहते हैं। क्या कहते हैं? दैवी, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है।
अगला प्रश्न क्या है कि क्रिया के जिस रूप से क्रिया निष्पादन के समय का ज्ञान हो उसे क्या कहते हैं? तो प्रश्न नंबर 25 का आंसर करिएगा फटाफट से आप सभी प्रिय छात्र। बहुत ही शानदार आप लोगों ने आंसर किया, जैसा कि मैं देख पा रहा हूं काल होगा, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न की श्रृंखला में हम लोग प्रश्न नंबर 26 पे पहुंच गए हैं। वाक्य में प्रयुक्त शब्दों में परस्पर सामंजस्य को कहते हैं। आप सभी लोग आंसर करिएगा प्रश्न नंबर 26 को अन्वय कहते हैं। क्या कहते हैं? अन्वय, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न क्या है उसे पढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रयत्न और उच्चारण के आधार पर व्यंजन का वर्गीकरण नहीं है? सभी लोग ध्यान से पढ़िए, पूछा गया नहीं है तो 27 का आंसर करिएगा। प्रश्न आप सभी के सामने है, विकल्प भी सामने है, तो इसमें है सघोष, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा गया उसे पढ़ते हैं, फिर आंसर करते हैं। व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के कितने भेद हैं? प्रश्न नंबर 28 का आंसर करिएगा, तीन भेद हैं। ध्यान रखिएगा कितने भेद हैं? तीन भेद हैं। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है समानाधिकरण किस अव्यय का भेद है? सभी लोग 29 का आंसर करिएगा तो समुच्चय बोधक, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न क्या है उसे पढ़ते हैं हम लोग, आंसर करते हैं। प्रश्न नंबर 30, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? सभी लोग आंसर करिएगा। प्रश्न नंबर 30 आप सभी के सामने है, तो विधुर शब्द जो है पुल्लिंग है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर। ध्यान रखिएगा जब विधवा दिया हो, विधवा तो यह स्त्रीलिंग होगा, यह महिला की बात हो गई। विधुर पुरुष के लिए, जिसकी पत्नी मर गई हो उसे विधुर कहते हैं, और जिसका पति मर गया हो उसे क्या कहते हैं? उसे विधवा कहते हैं। तो विधवा जो है वह स्त्रीलिंग होगा। कौन सा? स्त्रीलिंग। लेकिन यहाँ विधुर पूछा गया है तो विधुर जो है वह पुल्लिंग होगा। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया है कि जिस वाक्य में दो या दो से अधिक स्वतंत्र उपवाक्य हो और योजकों द्वारा जुड़े गए हों उसे क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर करिएगा आप सभी लोग, उसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर, बहुत ही शानदार बच्चों। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न में दिया है कि बोली का क्षेत्र जब थोड़ा विकसित हो जाता है और उसमें साहित्य की रचना होने पर वह क्या बन जाता है? प्रश्न नंबर 32 का आंसर करिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। 32 का जवाब आप सभी लोग दीजिएगा, उसे उपभाषा कहते हैं। ऑप्शन भी बिल्कुल सही आंसर है। ध्यान रखिएगा आप सभी लोग प्रश्नों को नोट कर लीजिएगा, ठीक है, आप सभी प्रिय छात्र। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने स्क्रीन पे है। जिन ध्वनियों की गणना न स्वर में की जाती हो न व्यंजन में, उसे क्या कहते हैं? प्रश्न नंबर 33 का आंसर करिएगा, उसे अयोगवाह कहते हैं। क्या कहते हैं? अयोगवाह, यानी 33 का ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, स्वर तंत्रियों के आधार पर व्यंजनों को कितने वर्गों में बांटा गया है? तो आप सभी लोग आंसर करिएगा। प्रश्न नंबर 34 आप सभी के सामने है।
सही आंसर है दो, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया है कि भाववाचक संज्ञा कितने प्रकार के शब्दों से बनती है? तो सभी लोग प्रश्न नंबर 35 का आंसर करिएगा। आप सभी प्रिय छात्रों को बता दें, इसका पीडीएफ आप सभी को हमारे ऐप पर मिल जाएगा। तो जो भी लोग, जो भी प्रिय छात्र ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक मिल जाएगा। Online Prep या प्ले स्टोर से आप सभी लोग डाउनलोड कर सकते हैं। वहां आप सभी को इसका पीडीएफ, इस जो हिंदी भाषा के महत्वपूर्ण 101 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल कर रहे हैं, इसका पीडीएफ आप सभी को प्राप्त हो जाएगा वहां से। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। प्रश्न नंबर 35 का जवाब दीजिएगा। सही आंसर है पांच प्रकार के, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया कि वर्णमाला में स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? तो सभी लोग आंसर करिएगा प्रश्न नंबर 36 का। इसका सही आंसर है 25 होते हैं। आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, क वर्ग से लेकर प वर्ग तक जितने भी वर्ण हैं, जितने भी वर्ण हैं सभी जो है स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। तो आप ध्यान रखिएगा, क वर्ग में पांच हैं, फिर आपके च वर्ग में पांच होंगे, फिर ट वर्ग में पांच व्यंजन, इसी प्रकार से त वर्ग में फाइव जो होगा, उसी प्रकार से प वर्ग में पांच, तो टोटल मिला के आपका पच्चीस हो जाएंगे। ठीक है, तो ध्यान रखिए ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर सैंतीस है, स्वर ए ऐ का उच्चारण स्थान कौन सा है? सभी लोग आंसर करिएगा। प्रश्न नंबर सैंतीस आप सभी के सामने है, कंठ तालब। ध्यान रखिएगा, कंठ तालब यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने स्क्रीन पे देख सकते हैं, किस स्वर के उच्चारण में दीर्घ स्वर से सभी अधिक समय लगता है? ठीक है, सबसे अधिक समय लगता है। तो अड़तीस का आंसर करिएगा, इसका सही आंसर होगा अड़तीस का प्लुत स्वर में। ध्यान रखिएगा, तीन प्रकार के स्वर होते हैं, एक आपका होता है ह्रस्व स्वर, एक आपका होता है दीर्घ स्वर, एक आपका होता है प्लुत स्वर। ठीक है, प्लुत स्वर ये जैसे आप कहते हैं ओम ओम, ठीक है, तो इसमें क्या होता है, इसमें ज्यादा से ज्यादा समय लगता है। ह्रस्व स्वर होता है अ ई उ, ध्यान रखिएगा, अ ई उ होता है, इसमें कम समय लगता है। फिर उसके बाद ह्रस्व स्वर से जो दुगना समय लगता है वो दीर्घ स्वर होता है, इसमें आ हो जाता है, ई उ, इस इस तरह के होता है, यानी दीर्घ से दुगना होता है और ह्रस्व से दुगना दीर्घ में होता है, दीर्घ से दुगना यानी तिगुना जो है प्लुत स्वर होता है। तो प्लुत स्वर में सबसे ज्यादा समय लगता है उच्चारण करने में। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर उनतालीस है, किस व्यंजन का उच्चारण स्थान तालव्य से है? तो काफी सिंपल, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न नंबर उनतालीस का आंसर करिएगा झ। ध्यान रखिएगा, झ जो है इसका तालव्य स्वर है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या उसे पढ़ते हैं, भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई किसे माना जाता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है बच्चों, ध्यान रखिएगा। शब्द क्या है? शब्द, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि स्वर संधि कितने प्रकार के होते हैं? तो प्रश्न नंबर इकतालीस का जवाब दीजिएगा, स्वर संधि के पांच प्रकार होते हैं। ध्यान रखिएगा, स्वर संधि के कितने प्रकार होते हैं? पांच, पांच प्रकार होते हैं। कौन कौन सा है? दीर्घ है, दूसरा आपका गुण होगा वृद्धि, ठीक है, ध्यान रखिएगा। वृद्धि के बाद आपका हो जाएगा यण संधि, फिर आपका अयादि संधि। ये पांच प्रकार के हैं स्वर संधि के, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो बयालीस का आंसर आप सभी लोग फटाफट से करिएगा। बयालीस का सही आंसर है चार चरण होते हैं, प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि छंद कितने प्रकार के होते हैं? तो प्रश्न नंबर तिरालीस का आप सभी प्रिय छात्र आंसर करिएगा। इसका सही आंसर है तीन प्रकार। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर चौवालीस है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाणिक छंद है? चौवालीस का आंसर करिएगा आप सभी लोग। सवैया जो है वाणिक छंद है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं? तो पैंतालीस का आंसर आप लोग फटाफट से करिएगा। इसका सही आंसर है यानी यति। क्या कहते हैं? यति। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि छप्पय किस प्रकार का छंद है? तो क्वेश्चन नंबर छियालीस का आंसर आप लोग करिएगा। बहुत ही शानदार, विषम छप्पन जो है, छप्पा जो है विषम छंद है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है कि किस छंद का प्रथम और अंतिम शब्द एक सा होता है? तो सभी लोग प्रश्न नंबर सैंतालीस का आंसर करिएगा। इसका सही आंसर है कुंडलियां, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है कि उपमेय में कल्पित उपमान की संभावना को क्या कहते हैं? तो प्रश्न नंबर अड़तालीस का आंसर आप लोग फटाफट से करिएगा। उसे उत्प्रेक्षा अलंकार कहते हैं। आप सभी प्रिय छात्र ध्यान रखिएगा, उत्प्रेक्षा अलंकार की पहचान होता है या तो आपके पूछा जाए जनु दिया हो, मनु दिया हो, ठीक है, जानो दिया हो, मानो दिया हो या जनहु दिया हो, मनहु दिया हो, तो उसकी पहचान होती है उत्प्रेक्षा अलंकार है, उस पंक्ति में दी हो, ठीक है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है उपमान और उपमेय का अभेद क्या कहलाता है? तो प्रश्न नंबर उनचास का आंसर करिएगा आप सभी लोग। क्या कहलाता है? रूपक कहलाता है, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है कि प्रश्न नंबर पचास, मुख्य रूप से समास कितने प्रकार के होते हैं? तो प्रश्न नंबर पचास का आंसर आप सभी लोग फटाफट से करिएगा। तो मुख्य रूप से समास के कितने प्रकार हैं? तो प्रश्न नंबर पचास का सही आंसर है छह प्रकार है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने स्क्रीन पे आप सभी लोग देख सकते हैं। प्रश्न नंबर इक्यावन दिया हुआ कि जो क्रिया अभी हो रही हो उसे क्या कहते हैं? बिल्कुल महत्वपूर्ण प्रश्न है, सिंपल सा आप सभी लोग आंसर कर पाएंगे। अपूर्ण वर्तमान काल। ध्यान रखिएगा, जो क्रिया अभी हो रही हो तो वर्तमान में, लेकिन क्रिया अभी हो ही रही है, पूरा नहीं हुआ है, तो अपूर्ण वर्तमान काल। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हुए? तो प्रश्न नंबर बावन का आंसर आप लोग करिएगा। इसका सही आंसर है दो, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। आप सभी प्रिय छात्र देख सकते हैं कितने महत्वपूर्ण प्रश्नों को आज के इस वीडियो में लेकर आए हैं, जो कि हिंदी भाषा के 101 अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। ऐसे ही लगातार आप सभी को हमारे इसी चैनल पे 101 अति महत्वपूर्ण के अन्य विषयों के भी आप सभी को प्रश्न और प्रश्नों की श्रृंखला मिलता ही रहेगा। ठीक है, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण होगा कि आप एग्जाम से पहले एक वीडियो को देखिए और अच्छे से अपने एग्जाम में बेस्ट करके आए, यानी एग्जाम को बहुत ही अच्छा एग्जाम में स्कोर करके आए। ठीक है, अगला प्रश्न है कि जब कर्ता एक क्रिया समाप्त कर चुकी कर उसी क्षण दूसरी क्रिया को प्रवृत्त होता है, तब पहली क्रिया क्या कहलाती है? प्रश्न नंबर तिरपन का आंसर करिएगा, पूर्णकालिक क्रिया, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है कि विशेष क्या है? सभी लोग आंसर करिएगा, ऑप्शन आप सभी लोग पढ़िएगा फिर आंसर करिएगा। प्रश्न नंबर चौवन का आंसर है जिस शब्द की विशेषता बताई जाए उसे विशेष कहते हैं। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर पचपन है कि सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? प्रश्न नंबर पचपन का आप सभी परीक्षा आंसर करिएगा। आप सभी के यहाँ प्रश्न आंसर हम देख रहे हैं, बहुत ही शानदार। प्रश्न नंबर पचपन का सही आंसर है छह प्रकार के होते हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है, बहुत ही शानदार। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर आप सभी लोग पचपन जैसा कि देख पाए, जो आ, आ, अगला प्रश्न है आप सभी के सामने, सभी लोग ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर पचपन का आंसर क्या था? सी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर छप्पन है, हिंदी भाषा में कुल कितने सर्वनाम है? सभी लोग आंसर करिएगा प्रश्न नंबर छप्पन का। तो बिल्कुल सिंपल सा है, ग्यारह सर्वनाम है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया है, निम्नलिखित में से कौन संज्ञा का प्रकार नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़िए, संज्ञा का प्रकार नहीं है। सत्तावन का आंसर करिएगा, देशवाचक जो है संज्ञा का प्रकार नहीं है। व्यक्ति, जाति और भाववाचक संज्ञा का प्रकार है, लेकिन ऑप्शन सी नहीं है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया हुआ है, संज्ञाओं के साथ आने वाली विभक्तियों को क्या कहा जाता है? प्रश्न नंबर अट्ठावन का आंसर करिएगा आप सभी परीक्षार्थ। इसका सही आंसर होगा वीसी लस्ट, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया, निम्नलिखित में से रचना के आधार पर कौन सा शब्द रूढ़ नहीं है? ध्यान से पढ़िएगा, रूढ़ नहीं है। उनसठ का जवाब दीजिएगा। विज्ञान जो है ये रूढ़ नहीं है, आंख रूढ़ है, ठीक है, दिन भी रूढ़ है, बी और डी ये सभी रूढ़ है। विज्ञान क्या है? विज्ञान यौगिक शब्द है, ध्यान रखिएगा, यौगिक शब्द, ठीक है, वी धन ज्ञान यौगिक शब्द होगा, ऑप्शन सी होगा बिल्कुल सही आंसर। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर साठ है, शब्दांश कितने प्रकार के होते हैं? साठ का आंसर करिएगा आप सभी लोग। प्रश्न नंबर साठ का आंसर है दो प्रकार के होते हैं, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द फारसी नहीं है? बच्चों ध्यान से पढ़िएगा प्रश्न को, आप एग्जाम में ऐसे ही गलतियां करके चले आते हैं।
उसको ध्यान से नहीं पढ़ते हैं कि सकारात्मक पूछा गया, नकारात्मक पूछा गया, इसमें पूछा गया नहीं है तो इकसठ का जवाब दीजिएगा। आप सभी लोग है, फारसी है, उसको सही करके आ जाते हैं, लेकिन नहीं है तो पूछा गया इकसठ का जवाब दीजिएगा, हक जो है यह फारसी नहीं है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया है, प्रत्येक शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा है? बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न है। प्रश्न नंबर बासठ का आंसर करिएगा, प्रतिधन एक होता है। क्या होता है? प्रतिधन एक, तो प्रत्येक होता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि अर्थ के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं? क्वेश्चन नंबर तिरसठ का आंसर करिएगा आप सभी लोग। इसका सही आंसर है चार प्रकार के होते हैं। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अब प्रश्न की श्रृंखला में अगले प्रश्न पे पहुंच गए हैं। प्रश्न नंबर चौसठ, उद्देश्य और विधेय किसके अंग है? तो प्रश्न नंबर चौसठ का जवाब दीजिएगा, वाक्य के अंग हैं, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है कि वाक्य में के प्रयुक्त शब्द को क्या कहते हैं? प्रश्न नंबर पैंसठ का जवाब आप लोग दीजिएगा, उसे पद कहते हैं। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि जो दो अलग-अलग भाषाओं के मेल से बना हुआ शब्द क्या कहलाता है? प्रश्न नंबर छाछठ का आंसर आप लोग फटाफट से करिएगा, वह संकर शब्द कहलाता है। जैसे रेल गाड़ी, सभी लोग ध्यान से पढ़िएगा, रेलगाड़ी बहुत महत्वपूर्ण उदाहरण है। रेल जो है आपका अंग्रेजी भाषा का शब्द है, जैसा कि आप सभी को पता है, और गाड़ी जो है आपका हिंदी भाषा का शब्द है। दो भाषाओं से मिलके जो बना हुआ है वह संकर शब्द कहलाता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, नीलांबर शब्द में कौन सा समास है? प्रश्न नंबर सड़सठ का आंसर करिएगा, इसमें सही आंसर होगा कर्मधारय, यानी नीला हो अंबर, ध्यान रखिएगा जो तो नीलांबर होगा, कर्मधारय समास। आप सभी प्रिय छात्रों को बता दें, मैंने आपको इसी चैनल पे आप सभी को शॉर्ट ट्रिक में जो है समास की पहचान करने का विधि ट्रिक बताया, तो आप सभी लोग उस वीडियो को जरूर देखिएगा ताकि समास अच्छे से पढ़ पाएंगे, पहचान कर पाएंगे। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने है, स्क्रीन पर देख सकते हैं, किस समास में दोनों पद मिलाकर एक नया अर्थ प्रकट करते हैं? अड़सठ का आंसर आप सभी लोग करिएगा, बहुव्रीहि समास में। ध्यान रखिएगा, बहुव्रीहि समास में पहला और दूसरा पद प्रधान न होकर के तीसरा पद प्रधान होता है। कौन सा पद? तीसरा पद प्रधान होता है। जैसे लंबोदर, क्या है? लंबोदर, लंबा है उदर जिसका, अर्थात गणेश की बात करें, गणेश जी की बात करें, तो ध्यान रखिएगा ये तीसरा पद प्रधान हो रहा है, तो बहुव्रीहि समास कहलाता है। ठीक है, अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है उसे पढ़ते हैं, किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। उनहत्तर का आंसर करिएगा आप सभी लोग, द्वंद्व समास कहलाता है। कौन सा? द्वंद्व समास। उसके बीच में योजक चिन्ह भी होता है, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, योजक चिन्ह यानी डैश लगा होता है। जैसे माता पिता, माता और पिता, और जो है और का लोप होता है, ध्यान रखिएगा, और का लोप होता है, किसका? और का लोप होता है। जैसे राजा रानी, तो क्या होगा? राजा और रानी, दिन और रात, बीच में क्या लगा हुआ है? बीच में योजक चिन्ह है, दोनों पद प्रधान है, माता और पिता दोनों प्रधान है, इसीलिए द्वंद्व समास होगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि जिस समास में कोई पद प्रधान नहीं होता उसे कौन सा समास कहते हैं? प्रश्न नंबर सत्तर का आंसर करिएगा, उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं, यानी तीसरा पद प्रधान होता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है विशेषण और विशेष्य के योग से कौन सा समास बनता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इकहत्तर का आंसर करिएगा, उसे कर्मधारय समास कहते हैं। ध्यान रखिएगा, कर्मधारय समास की पहचान है जब किसी चीज की, किसी वस्तु की विशेषता बताई जाए, किसी व्यक्ति की विशेषता बताई जाए, विशेष विशेषण हो या उपमेय, ध्यान रखिएगा उपमेय उपमान का, उपमान की बात हो, वहां कर्मधारय समास होता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा समास नहीं है? ध्यान रखिएगा कौन सा समास नहीं है, तो आप सभी लोग ध्यान दे सकते हैं। प्रश्न नंबर बहत्तर का आंसर कर पाएंगे। कर्मकारक कोई समास नहीं है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि कर्मकारक कोई समास नहीं है, ऑप्शन बी होगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है कि बचपन कौन सा शब्द है? तिहत्तर का आंसर करिएगा आप सभी लोग, फटाफट से आंसर करिए। यानी बचपन जो है यह संज्ञा है, कौन सा है? संज्ञा। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर चौहत्तर आप सभी के सामने है, उपमान और उपमेय का अभेद क्या कहलाता है? चौहत्तर का आंसर करिएगा आप लोग। रूपक कहलाता है। क्या कहलाता है? रूपक, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है, जहां उपमेय में उपमान की समानता की संभावना व्यक्त की जाए वहां कौन सा अलंकार है? सभी लोग आंसर करिएगा। वहां उपमा अलंकार होता है। क्या होता है? उपमा अलंकार। ध्यान रखिएगा, जहां उपमेय उपमान की समानता हो या तुलना की बात हो वहां सदैव जो है कौन सा अलंकार होता है? वहां सदैव उपमा अलंकार होता है। अब हम लोग पहुंच गए हैं प्रश्न नंबर छिहत्तर पे, जहां बिना कारण के कार्य का होना पाया जाए वहां कौन सा अलंकार कहलाता है? प्रश्न नंबर छिहत्तर का सही आंसर है विभावना अलंकार। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, जैसे उदाहरण एक है, आप लोग उदाहरण के माध्यम से समझ सकते हैं। ठीक है, बिनु पग चले बिनु पग, ध्यान रखिएगा बिनु पग चले। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सतहत्तर है, भारत के सम भारत है, भारत के सम भारत है, इनमें से कौन सा अलंकार है? सभी लोग आंसर करिएगा। प्रश्न नंबर सतहत्तर का इसका सही आंसर होगा अनन्वय अलंकार होगा। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, वीर या अल्लाह किस जाति का छंद है? वीर या अल्लाह, सभी लोग आंसर करिए। अठहत्तर का इसका सही आंसर होगा मात्रिक छंद है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर उन्यासी को हल करेंगे, आप सभी लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। प्रश्न नंबर उन्यासी में क्या पूछा गया है, छंद का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो आप सभी लोग आंसर करिएगा, इसका सही आंसर होगा ऋग्वेद में, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर पहुंच गए हैं, हिंदी भाषा किस प्रकार, किस भाषा परिवार की भाषा है? सभी लोग आंसर करिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न नंबर 80, तो भारोपी भाषा परिवार, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर इक्यासी पर पहुंच गए हैं कि भारत में सर्वाधिक खड़ी बोली वाली भाषा कौन सी है? तो प्रश्न नंबर इक्यासी का आंसर करिएगा आप सभी प्रिय छात्र, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है, यानी हिंदी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? ध्यान से पढ़िएगा, नहीं आती है। बयासी का आंसर करिएगा, तेलुगु जो है वह हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है, यानी ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है कि शांत रस का अस्थायी भाव क्या है? सभी लोग बताइएगा। प्रश्न नंबर तिरासी का आंसर करिएगा, इसका सही आंसर होगा निर्वेद, यानी ऑप्शन डी आंसर सही है। आप सभी प्रिय छात्रों को बता दें, आपके एग्जाम में पूछा जाए कि भरत मुनि के अनुसार, यानी भरत मुनि के नाट्यशास्त्र के अनुसार रसों की कुल संख्या कितनी मानी गई है? रसों की संख्या कुल कितनी मानी गई है? तो भरत मुनि ने कुल आठ रस माने हैं, इनके अनुसार ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने है, शोक किस रस का अस्थायी भाव है? तो प्रश्न नंबर इक्यासी का आंसर कर, सॉरी चौरासी का आंसर करिएगा, करुण रस का अस्थायी भाव, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है कि किस रस को रसराज कहा जाता है? ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। आज के इस लाइव सेशन में, आज के इस सेशन में, आज के इस वीडियो में हम लोग अति महत्वपूर्ण 101 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल कर रहे हैं, जो कि हिंदी भाषा के प्रश्न है। तो पचासी का आंसर क्या होगा आप सभी लोग दे चुके होंगे, श्रृंगार रस, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने है, श्रृंगार रस का अस्थायी भाव क्या है? छियासी का आंसर करिएगा। छियासी का सही आंसर है रति, रति या प्रेम, ध्यान रखिएगा, रति या प्रेम जो है यह श्रृंगार रस का अस्थायी भाव है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, विस्मय अस्थायी भाव किस रस में होता है? सतासी का आंसर आप लोग फटाफट से करिएगा, इसका सही आंसर है अद्भुत रस में, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, रौद्र रस का अस्थायी भाव क्या है? तो प्रश्न नंबर अट्ठासी का आंसर करिएगा आप सभी प्रिय छात्र, इसका सही आंसर क्या होगा? क्रोध, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है, वीर रस का अस्थायी भाव क्या है? प्रश्न नंबर नवासी का आंसर करिएगा, इसका सही आंसर होगा उत्साह। वीर नामक उत्साह रस जब अस्थायी भाव को प्राप्त हो तो वहां वीर रस की उत्पत्ति होती है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अनुभवों की, अनुभवों के कितने भेद हैं? सभी लोग बताएंगे। प्रश्न नंबर नब्बे, इसका सही आंसर होगा चार भेद हैं, ठीक है, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है, हिंदी में कुल कितने सर्वनाम हैं? इक्यानवे का आंसर करिएगा आप लोग, का सही आंसर होगा ग्यारह सर्वनाम है, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर बानवे आप सभी के सामने है, सर्वनाम के कुल कितने भेद हैं? तो सभी लोग आंसर करिएगा, बानवे का सही आंसर होगा सर्वनाम के कुल छह भेद हैं, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर तिरानवे आप सभी के सामने होगा, स्क्रीन पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक विशेषण शब्द नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़िए फिर आंसर करिए। तिरानवे का सही आंसर क्या है? लांछन जो है यह विशेषण नहीं है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर होगा। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, विशेषण जिस शब्द की संज्ञा बताता हो उसे क्या कहते हैं? चौरानवे का आंसर करिएगा आप लोग, उसे जो है विशेष्य कहते हैं। क्या कहते हैं? विशेष्य। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर पंचानवे, व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द, ध्यान रखिएगा, शब्द विशेषण नहीं है? तो आप लोग पंचानवे का आंसर करिए, इसका सही आंसर होगा भय, यानी ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है कि जिस विकारी शब्द में संज्ञा की व्याप्ति मर्यादा है उसे क्या कहते हैं? ठीक है, संज्ञा की व्याप्ति मर्यादा है उसे क्या कहते हैं? छियानवे का आंसर करिएगा, इसका सही आंसर होगा विशेषण कहते हैं। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है कि गुणवाचक विशेषण के कितने प्रकार हैं? सभी लोग सत्तानवे का आंसर करिएगा, सभी के आंसर हम देख रहे हैं, बहुत ही शानदार, सात प्रकार है, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर अट्ठानवे आप सभी के सामने स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हैं, दिया हुआ है। प्रश्न नंबर अट्ठानवे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़िए, नहीं है पूछा है। अट्ठानवे का आंसर करिएगा, इसका सही आंसर है दूना जो है या गुणवाचक विशेषण नहीं है। ठीक है, गुणा गुणवाचक विशेषण दूना नहीं है, यह आपका आवृत्तिवाचक होगा। तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, जो संज्ञा की विशेषता बताता उसे क्या कहते हैं? उसे ही तो क्या कहते हैं, उसे ही तो विशेषण कहते हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न आप सभी के सामने है कि क्रिया से संबंधित कितने रूपावली वर, वर्गों का प्रयोग किया जाता है? प्रश्न नंबर सौ का आंसर आप सभी लोग करिएगा, यानी इसका सही आंसर होगा सोलह, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और आज के इस वीडियो का, आज के इस सीरीज का 101 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का अंतिम प्रश्न होगा। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है प्रश्न नंबर 101। प्रसिद्ध पुस्तक उर्वशी के लेखक कौन है? आप सभी लोग आंसर करिएगा, इसका सही आंसर क्या है? तो रामधारी सिंह दिनकर, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। इसे आप सभी परीक्षा दे, देख सकते हैं। तो आज के इस हिंदी भाषा के 101 महत्वपूर्ण अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में हम लोग 101 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल किए। उम्मीद करते हैं आप सभी प्रिय छात्रों को यह प्रश्न श्रृंखला समझ में आया होगा। तो इसी तरह आप सभी को बता दें, जो भी प्रिय छात्र, जो भी बच्चे हमारे इस चैनल पर नए हों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले, ताकि आप सभी को ऐसे ही लगातार हमारे इसी चैनल पर 101 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज आप सभी को मिलता रहे। आप सभी को बता दें अन्य विषयों के भी 101 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज जो है हमारे इसी चैनल पे हल कराया गया है। तो जो भी बच्चे, जो भी प्रिय छात्र उस सीरीज को नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप सभी लोग उस सीरीज को देख ले, बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह सीरीज जो चलाई जा रही है वो आप सभी के एग्जाम के लिए चलाई जा रही है, चाहे जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे किसी एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या किसी जॉब की तैयारी कर रहे हैं, सभी प्रकार के परीक्षाओं के लिए हिंदी भाषा के महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो आप सभी के एग्जाम के एक दिन पहले तक के लिए भी महत्वपूर्ण है। यदि जो भी बच्चे, जो भी प्रिय छात्र इस वीडियो को, इस सीरीज को, जितने भी सीरीज चलाई जा रही है उस सीरीज को ध्यान से अंत तक पढ़ लेते हैं, एग्जाम से पहले भी पढ़ लेते हैं, तो निश्चित तौर पर अपने एग्जाम में बहुत ही बेहतर करके आएंगे। तो ठीक है, आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, फिर हम आप सभी से मिलते हैं अगले वीडियो में 101 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ अन्य विषय के। ठीक है।